नमस्कार दोस्तों, मैं विपुल राजपुरी स्वागत करता हूं vipul education चैनल पर आप सभी का। दोस्तों आज हम जो है RBSE class 12 Sanskrit sahitya के अंदर जो छंद अलंकार का पार्ट है, पाँच नंबर का छंद के प्रश्न, पाँच नंबर का छंद आता है और पाँच नंबर का अलंकार, उसको हम आज शुरू कर रहे हैं छंद से। छंद में देखो, इसमें आपके मैं बता दूं तीन टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक तो एक नंबर का एक प्रश्न आता है आपकी अति लघुरात्मक, जिसमें आपको लघु गुरु या सामान्य से कोई भी प्रश्न पूछ सकते हैं। दो नंबर का एक प्रश्न आता है जिसमें आपको छंद का उदाहरण लिखना होता है, लक्षण और उदाहरण, ठीक है। और एक आपको उदाहरण देकर गण चिन्ह लगाने का कहेंगे। तो आज हम शुरुआत कर रहे हैं छंद के सामान्य परिचय से, यानी छंद में क्या-क्या होता है उसका सामान्य परिचय हमें आज पढ़ेंगे, ठीक है। तो छंद का सामान्य परिचय आज हमें जानेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। देखो छंद कहते किसे, सबसे पहले तो ये समझो। पद लिखते समय वर्णों की एक निश्चित व्यवस्था बनाए रखनी पड़ती है, यही व्यवस्था छंद या वृत्त कहलाती है। यानी कोई भी जब पद्य लिखा जाता है, कोई भी कविता लिखी जाती है, कोई मंत्र वगैरह, कोई श्लोक लिखा जाता है, तो उस श्लोक की एक व्यवस्था होती है। वह व्यवस्था बनाए रखने के लिए वह व्यवस्था छंद कहलाती है, ठीक है। छंद या वृत्त के भेद, देखो प्रत्येक पद के चार भेद होते हैं, जिसे पाद या चरण कहते हैं। यानी प्रत्येक जो पद्य होता है उसकी चार भाग किए जाते हैं, जिसको पाद या चरण कहा जाता है। जिस वृत्त के चारों चरण बराबर हो वह समवृत्त कहलाता है। आपसे परीक्षा में ये प्रश्न आ जाए कि मान लीजिए प्रश्न आ जाए कि कौन सा, मतलब जिस वृत्त के चारों चरणों में बराबर वर्ण हो वह कौन सा वृत्त या कौन सा छंद कहलाता है, तो उसको आप क्या कहेंगे, समवृत्त कहेंगे। क्या कहेंगे, समवृत्त कहेंगे। लेकिन जिसके प्रथम और तृतीय, द्वितीय और चतुर्थ वर्ण दृष्टि से समान हो वह अर्ध समवृत्त कहलाता है। यानी पहला और तीसरा, दूसरा और चौथा वर्ण दृष्टि के, मतलब वर्णों की दृष्टि से समान उसे आधा समवृत्त कहेंगे। लेकिन जिसके चारों चरणों में वर्णों की संख्या समान ना हो वह विषमवृत्त कहलाता है। ये आप सामान्य जानकारी है। अब आपके गुरु लघु व्यवस्था जो है ये मेन जानकारी, इसमें से प्रश्न बनने की संभावना बहुत रहती है। छंदों की व्यवस्था वर्णों पर आधार होती है और मुख्यतः स्वर वर्ण पर। ये वर्ण छंद की दृष्टि से दो प्रकार के होते हैं, लघु और गुरु। क्या होते हैं, लघु और गुरु। ये लघु, लघु को आप एस के नाम से और गुरु को, लघु को आई और गुरु को एस के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये इनके गण चिन्ह हैं, ठीक है। इसके बाद देखो सामान्यतः ह्रस्व स्वर लघु होता है, यानी जो छोटा स्वर होता है, जैसे ये है, ये ह्रस्व स्वर है, ये क्या है, इसके ऊपर अगर आप गणित लगाओगे तो आपको ये लगाना पड़ेगा, और अगर ये ये हो तो आपको फिर एस यानी गुरु लगाना पड़ेगा।
और दीर्घ स्वर हमेशा गुरु होता है, ठीक है। दीर्घ स्वर हमेशा क्या होता है? गुरु। लेकिन तो कुछ अवस्थाओं में यानी ह्रस्व स्वर भी गुरु बनाया जाता है। छंद में गुरु लघु व्यवस्था का नियम है, यानी एक अनुस्वार युक्त, यानी कोई भी जैसे मतलब ये है, ए है, इसके ऊपर अगर अनुस्वार आओ तो इसको आप ये नहीं गुरु मानोगे, ठीक है। इसके बाद आता है विसर्ग युक्त, यानी ये है और इसके बाद में विसर्ग दिया हुआ है तो ये भी गुरु माना जाएगा। संयुक्त यानी दो मिले हुए, जैसे क्षय है, त्रय है, ज्ञ है, ये भी गुरु माने जाएंगे। संयुक्त वर्ण के पूर्व का वर्ण भी गुरु होता है, यानी आधा वर्ण जैसे मतलब क्षय है और क्षय से पहले कोई ह्रस्व स्वर आता है, कोई भी ह्रस्व स्वर, तो वो गुरु हो जाएगा, ठीक है। और शेष सभी वर्ण लघु होते हैं। छंद के किसी पद का अंतिम वर्ण लघु होने, लघु हो और आवश्यकता होने पर वह गुरु हो सकता है। इसलिए एक श्लोक आ गया, स अनुस्वारश्च दीर्घश्च विसर्गी च गुरुर्भवेत् वर्णः संयोग पूर्वश्च तथा पदांतेगो अपि च, यानी अनुस्वार युक्त अनुसा अनुस्वारश्च दीर्घश्च विसर्गी च गुरु भवेत्, यानी अनुस्वार युक्त दीर्घ होगा, विसर्ग से युक्त गुरु होगा। वर्ण संयोग पूर्वश्च यानी संयुक्त वर्ण के पहले का वर्ण गुरु होगा और अंत में वाला गुरु ही होगा। ये गुरु और लघु की व्यवस्था है, ठीक है। ये लघु गुरु की आपकी व्यवस्था है। यति किसे कहते हैं? छंद में जिस स्थान पर किंचित विराम यानी कुछ विराम होता है उसको यति कहते हैं। जैसे विच्छेद, विराम, विरति आदि इनके नाम है। यतिर जिहाष्टे विश्रामम स्थानम कवि भी रुच्यते स विच्छेद विरामाध्ये पदेर्वच्चा निजिच्छया, ठीक है। तो ये इसके बाद जो है गण व्यवस्था आएगी। गण व्यवस्था क्या होती है, कैसे लगाते हैं, ये हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। आपको ये आज की परिचय क्लास का वीडियो कैसा लगा? अगर इस वीडियो पर लगभग 100 व्यूज़ आते हैं तो मैं इसका नेक्स्ट वीडियो कल लेकर आऊँगा, नहीं तो जब 100 व्यूज आएंगे तब इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा। तो यह था आपका वीडियो कैसा लगा। वीडियो अगर लाइक आए तो शेयर, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर कीजिएगा, बेल आइकन दबाकर। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।